Hello guys, welcome to my channel Japanese with Vishal. आज हम बात करने वाले हैं पार्टिकल्स के ऊपर। भैया पार्टिकल्स की वीडियो बना दो, पार्टिकल्स की वीडियो लो, आगे पार्टिकल्स की वीडियो। और ये एक सीरीज होने वाली है। आज मैं कुछ कुछ बताऊंगा, सिर्फ कुछ कुछ बताऊंगा। आगे चलते चलते मैं आपको बहुत सारी इंफॉर्मेशन देने वाला हूं पार्टिकल्स के ऊपर, कैसे यूज करने हैं, कहां पे यूज करने हैं, पार्टिकल को पढ़ना कैसे है। और उससे पहले मैं आपको एक बात बता देना चाहता हूं, मेरा जो जुलाई वाला 15 जुलाई को बैच स्टार्ट होने वाला है वो होने ही वाला है, बहुत ही कम डेज बचे हैं। अगर आप पढ़ना चाहते हो मुझसे, अगर आप जापानीज मुझसे सीखना चाहते हो तो आप रजिस्टर कर सकते हो नीचे दिए हुए इस फॉर्म को फिल करके। एंड आप मुझे एक बार ईमेल भी कर सकते हो अगर मैं इस पर रिप्लाई नहीं देता हूं। थर्टींथ जुलाई को डेमो है, फिफ्टींथ जुलाई को फर्स्ट क्लास स्टार्ट होने वाली है। अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो जल्दी से जल्दी कर दीजिए, क्योंकि JLPT जो दिसंबर में होने वाला है तब तक आपका सिलेबस कंप्लीट होगा और आप JLPT दे भी पाओगे। Okay, so let's start our video कि आज जो हम पढ़ने वाले हैं पार्टिकल। सबसे पहले वा पार्टिकल, सबसे पहला पार्टिकल वा पार्टिकल यूज कहां पे होता है। मेन चीज जो है ना, हम यूज पढ़ेंगे, हम ये नहीं पढ़ेंगे कि ये वा पार्टिकल किसको पीछा करता है, किसका पीछा करता है, मतलब किसके पीछे जाके लगता है। नहीं, हम पढ़ेंगे ही नहीं। जिंदगी भर आप क्या करोगे, ये ढूंढते रह जाओगे कि ये इसके पीछे लगेगा, ये उसके पीछे लगेगा, या ये वाताशी के साथ लगना चाहिए, या ये इसके साथ लगना चाहिए, सब्जेक्ट के साथ लगना चाहिए। मैं नहीं पढ़ाता ऐसे। मैं आपको बताऊंगा कि इसको इजीली कैसे करना है, जो आपकी सिंपल प्रोसेस होते हैं माइंड के सेंटेंस को कैच करने के लिए, सेंटेंस को बनाने के लिए, बोलने के लिए, उस तरीके से कैसे पढ़ना है। सबसे पहले वा पार्टिकल, वा पार्टिकल कहाँ पे यूज होता है, यहाँ पे हम स्लाइड में देख लेते हैं। सबसे पहला मैं, मुझे, अगर आपको मैं बोलना हो, मुझे बोलना हो, मैं विशाल हूं, मैं पंजाब में रहता हूं, मुझे ये पसंद है, मुझे ये करना है, मुझे ये नहीं करना है, मुझे और मैं में आप वाताशी के साथ यूज करोगे वा पार्टिकल, वाताशी के साथ यूज करोगे वा particle. For example first sentence आप देखिएगा जरा, वाताशी वा गाकुसे देस, वाताशी वा गाकुसे देस। अब इस सेंटेंस का मीनिंग क्या है, आप तो सबसे पहले वीडियो को पॉज करिए और मेरे कमेंट में आप मुझे बता दीजिए कि इसका मीनिंग क्या है।
ओके, नेक्स्ट करते हैं। चलो इसका मैं मीनिंग बता ही देता हूं। यहां पे आप देखोगे कि वाताशी के साथ मैंने वा PARTICLE लगाया, वाताशी के साथ ये रहा वा PARTICLE। उसके बाद क्या है, गाकसे। गाकसे मीन्स स्टूडेंट, स्टूडेंट। देश मीन्स हूं, मैं स्टूडेंट हूं। मैं आ गया ना वहां पे, मैं आ गया तो वहां पे वाताशी के साथ वा लगेगा। मैं स्टूडेंट हूं, वाताशी वा स्टूडेंट दिस, वाताशी वा गाकसे दिस। दूसरा सेंटेंस पढ़ो, वाताशी के साथ वा लगाया यहाँ पे भी, वाताशी वा निहोन जिन दिस, निहोन जिन दिस, जापानीज हूं मैं, जापानीज हूं। यहाँ पे, यहाँ पे मैं ये भी लिख सकता हूँ वाताशी वा इंदो जिन दिस, इंदो जिन दिस, मैं जापानीज हूं। ओके, सो थर्ड वाला पढ़ो, यहाँ पे भी वा PARTICLE लगा है, वाताशी वा आइसक्रीम का सुखी दिस, मुझे आइसक्रीम पसंद है, मुझे आ गया तो वा PARTICLE। वाताशी वा इकेमासेन, इकिमासेन, मैं नहीं जाऊंगा, मैं नहीं जा, जाऊंगा या फिर मुझे नहीं जाना है, ठीक है। सो मैं और मुझे आ गया, यहां पे वा PARTICLE लग गया वाताशी के साथ, वाताशी वा। अब इसका एक और यूज देख लेते हैं। मैं, मुझे तो हमने पढ़ ही लिया, दूसरे व्यक्ति के लिए तुम, तुम्हें, तुमको, तुम्हें ये पसंद है क्या, पूछ रहे हो ना, ये तुम्हारा है क्या, तुम्हारा नहीं, तुम्हारा हम आगे पढ़ेंगे। तुम, तुम्हें और तुमको, ये अभी हम यूज करने वाले हैं और इनके साथ आप वा PARTICLE लगाते हैं। जैसे पहला देखो, तुम, आप, यू, यू को बोलते हैं अनाता, ठीक है, यू को बोलते हैं अनाता, आगे लगा दिया वा PARTICLE मैंने, अनाता वा, तुम, तुम्हें, तुमको, आप, यहां पे आप भी लिख देता हूं, आप, ठीक है, पार्टी नहीं है ये, आप मतलब तुम, यू है। सो यहां पे क्या है कि आप गाकसे देश का स्टूडेंट हैं क्या, क्या आप स्टूडेंट हैं। दूसरा सेंटेंस देखो, हम क्या करते हैं बेसिकली जो है अनाता यूज नहीं करते हैं, हम अनाता यूज नहीं करते हैं। अनाता की जगह पे हम यहाँ पे नेम लिखेंगे, फिर सान लगाएंगे, फिर वा PARTICLE लगाएंगे, ठीक है। हमने क्या किया, ये नेम और सान जो है इससे रिप्लेस कर दिया हमने किसको, अनाता को। अनाता को हम क्या लिखेंगे आपसे, नाम प्लस सान। जैसे मनीष सान आपको क्या पसंद है, मनीष सान को क्या पसंद है, सुरेश सान को क्या पसंद है। मैं ये नहीं बोल रहा कि आपको क्या पसंद है या तुम्हें क्या पसंद है, तेरे को क्या पसंद है, ये नहीं बोला। तेरे ऐसा आ जाता है, तू तेरे आ जाता है अनाता में। अनाता का वर्ड कुछ ऐसा है।
और मैं क्या करूंगा, अभी उसका नाम लूंगा, उसके साथ सान लगाऊंगा, फिर वा PARTICLE लगा दूंगा, ठीक है। मनीष सान वा निहोनजिन देश का, आगे देखो निहोनजिन देश का, क्या मनीष सान जापानीज है, मैं उसे पूछ सकता हूँ। नेक्स्ट फिर से ये आ गया आपका नेम एंड फिर वा PARTICLE आ गया साथ में, डैश सान वा किसी का नाम, राम सान वा आइसक्रीम का सुखी देश का, राम सान को आइसक्रीम पसंद है क्या, क्या राम सान को आइसक्रीम पसंद है, ठीक है। तो मैं ऐसे बोल सकता हूँ वा PARTICLE का यहाँ पे यूज। फिर नेक्स्ट में भी हम यहाँ पे नेम लगा देंगे, नाउन नेम, नेम सान वा इकीमासेन का, इकीमासेन का नहीं जाओगे क्या, सुरेश सान नहीं जाओगे क्या, ठीक है। तो वहां पे मैंने वा PARTICLE यूज कर लिया, जहां पे मैं आप, आप वर्ड यूज करता हूं, तुम, तुम्हें, तुमको, तुम, तुम्हें, तुमको अनाता कहते हैं, बट अनाता यूज नहीं करेंगे, अनाता की जगह पे हम उसका नाम प्लस सान लगा देंगे उसके साथ। सान इज जी, सुरेश सान जी, महेश सान जी, या फिर महेश सान is equal to Mahesh ji, Suresh सान is equal to Suresh ji. Next एक और PARTICLE पढ़ लेते हैं अभी, नो PARTICLE। नो PARTICLE इंपॉर्टेंट है, बहुत इजी है। मेरा, मेरी, मेरा पेन है, मेरी बुक है, मेरी कार है, मेरा स्कूटर है। सो चीजों के साथ क्या हो गया आपका रिलेशन, आपका उनसे रिश्ता है क्या, रिश्ते के लिए जो है नो PARTICLE यूज होता है। इसको रिलेशन PARTICLE भी बोल देते हैं, बट मुझे नहीं कुछ भी लेना देना उससे कि उसको रिलेशन PARTICLE बोलते हैं कि नहीं, मुझे यूज करना आना चाहिए पहले तो। तो मैं क्या करूंगा, जहां पे मेरा और मेरी यूज होता है वहां पे वाताशी के साथ, वाताशी के साथ नो PARTICLE लगा दूंगा। वाताशी नो फोन दिस, वाताशी नो मेरा फोन दिस है, फोन है, मेरा फोन है। वाताशी नो एम्पित्सु दिस, मेरी पेंसिल है। वाताशी नो बुलेट दिस, मेरी बुलेट है। वाताशी नो देवा अरिमासेन, वाताशी नो जा अरिमासेन, देवा अरिमासेन लगा दो, जा अरिमासेन लगा लो, सेम होता है। देवा अरिमासेन इज पोलाइट, जा अरिमासेन कैजुअल, थोड़ा जा अरिमासेन ज्यादा यूज होता है, बहुत ज्यादा यूज होता है, कहीं पे भी बोल देते हैं। तो वाताशी नो देवा अरिमासेन, वाताशी नो जा अरिमासेन, मेरा नहीं है। एक सेंटेंस और देख लेते हैं नो PARTICLE पे। अब मैं ये भी तो बोल सकता हूं ना, पहले हमने पढ़ा तुम, तुमको, तुम्हें, अब हम पढ़ेंगे तुम्हारा, तुम्हारा स्कूटर, उसका भी रिलेशन आ गया ना उसकी चीज के साथ, तुम्हारा स्कूटर, तुम्हारी मोटरसाइकिल। सो तुम्हारा तुम्हारी में भी यही यूज होगा, किसके साथ, तुम्हारा के साथ नो PARTICLE लगा देना है, अनाता के साथ नो PARTICLE लगा देना है। और आप देखोगे यहां पे अनाता के साथ मैंने नो PARTICLE लगा दिया। अनाता नो फोन देश का, क्या आपका फोन है, और यहाँ पे मैं आपको ये बात बता दूं कि अनाता फिर से हम यूज़ नहीं करेंगे, सान यूज़ करेंगे। यहाँ पे नेम लिखेंगे, नेम एंड सान, नेम सान, राम सान, चलो मैंने राम लिख लिया, राम सान नो एम्पित्सु देस, राम सान की, नो मतलब की, ज़्यादातर नो का मैं यूज़ ऐसे कर लेता हूँ, बहुत ही सिंपल है ना। रामसान का और की, ठीक है, रामसान की पेंसिल है। नेक्स्ट इज रामसान नो बुलेट देस, रामसान की बुलेट है। रामसान नो देवा आरिमासेन या फिर जा आरिमासेन, राम का रामसान की नहीं है, चाहे वो कॉपी हो चाहे पेंसिल हो। हम पूछते हैं ना ये कॉपी आपकी है, नहीं ये कॉपी मेरी नहीं है, या फिर नहीं ये मेरी नहीं है, मैंने कॉपी यूज़ किया एक में, एक में कॉपी नहीं यूज़ किया, ना करो तब भी हम समझ सकते हैं ना। तो यहाँ पे हम ये भी बोल सकते हैं कि रामसान की नहीं है या रामसान की किताब नहीं है, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आपको किताब लेके ही आनी है बीच में, कि बोलना ही बोलना है, ठीक है। सो ये था एक तुम्हारा, तुम्हारी और मेरा, मेरी, इनमें कैसे नो पार्टिकल यूज़ करना है, और तुम, तुम्हें, तुमको और जब मैं, मुझे, ये वर्ड है, इनमें हम वा पार्टिकल यूज़ करते हैं वाताशी के साथ। ये सिंपल सा एक बहुत ही सिंपल सा कंपैरिजन था, सिर्फ कंपैरिजन याद रखो, पार्टिकल को याद मत रखो, यूज कहाँ पे होता है वो याद रखो। अभी ये वो थोड़ा सा होमवर्क है, ठीक है, ये थोड़ा सा होमवर्क है। हम्म, क्या करना है, चेक कौन करेगा, चेक मैं करूंगा। मेरी ईमेल आईडी यहाँ पे आपको दिख रही है, उस पर आपको ईमेल कर देना है, आपकी ये फोटो खींच के, सारा का सारा होमवर्क की फोटो खींच के सेंड कर देना। जैसे मेरी कार है को क्या बोलेंगे जापानीज में, ठीक है। आगे आपका अब नाम आएगा आपका और हूँ, मैं रमेश हूँ, मैं सुरेश हूँ को क्या लिखेंगे। फिर नेक्स्ट आ जाएगा मुझे खाना है, मुझे खेलना है, सॉरी मुझे खेलना है, मैं नहीं पढ़ूंगा, मेरी पेंसिल कहाँ है, हाँ ये मेरी चेयर है, तुम्हारा पेन या फिर तुम्हारी पेन कहाँ है, तुम्हारी कार अच्छी है। ये सारे सेंटेंसेस, ये सारे सेंटेंसेस आपको बना के मुझे होमवर्क में सेंड करने हैं। कहाँ पे सेंड करने हैं, मेरी ईमेल आईडी पे आपको सेंड कर देने हैं। और अगर आप मेरा जो मुझसे पढ़ना चाहते हो, मैंने जापानीज की क्लासेस स्टार्ट की थी और एक महीना हो चुका है और काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स आ रहा है, स्टूडेंट्स को काफ़ी समझ में भी आ रहा है। आप अगर मेरी क्लासेस को ज्वाइन करना चाहते हो तो आप नीचे दिए गए लिंक में अपना फॉर्म फिल कर सकते हो और मुझे ईमेल कर सकते हो। ईमेल करोगे तो मैं आपको ज्वाइन करवा दूंगा। थर्टीन तारीख को, थर्टीन को जुलाई को डेमो है एंड फिफ्टीन जुलाई को फर्स्ट क्लास स्टार्ट होने वाली है, ठीक है। सो जल्दी से जल्दी रजिस्टर करिए और मिलते हैं आपसे मेरी अपनी पर्सनल क्लासेस में। आपकी जो भी डिटेल्स देनी होंगी मैं आपको वहां पे दे दूंगा, आपको कॉल कर देंगे और आपको सारी की सारी डिटेल्स दे देंगे। सो आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो इसको लाइक जरूर कर दीजिएगा, मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और अगर आपको ये वीडियोस पसंद आती हैं, मेरी और भी वीडियोस देखो, अगर पसंद आती हैं तो मेरे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं आपसे एक नए वीडियो में, तब तक के लिए सायोनारा।